दिल्ली के यूट्यूबर गौरव शर्मा की मागीता शर्मा को भी दिल्ली से ग्रफतार कर लिया गया है बताया गया कि उन्हें पशुक रूरता से जुड़े मामले में ग्रफतार किया गया है इस से पहले यूटीवर गौरव शर्मा को उनकी वाइरल वीडियो पर लोगों का गुस्सा फूटने के बाद ग्रफतार किया गया था कई वीडियो में गौरव शर्मा को पालतू कुत्ते की पीट पर बैलून बांधते और उडाते हुए देखा गया था सोमवार को उसकी मा को भी मामले से जुड़ा होने पर ग्रफतार कर लिया गया है हाला कि मालविये नगर के पंच्शील विहार की निवासी गीता शर्मा को कुछ दिन पहले भी पुलिस ने हिरासत में लिया था लेकिन बाद में उन्हें छोड़ दिया गया महिला ने पुलिस को बताया था कि उसका बेटा यूट्यूबर है और उसने अपने चैनल के लिए यह वीडियो बनाया था वारेल वीडियो पर तीखी आलोचना के बाद यूट्यूबर गौरब शर्मा को इससे पहले ग्रफतार किया जा चुका है पुलिस का कहना है कि उसकी माग को भी वीडियो में देखे जाने के बाद उसे भी ग्रफतार किया गया है जबकि गौरब की अब जमानत हो चुकी है लेकिन इन दोनों लोगों के खलाफ मामला आबदा प्रभंदन अधिनियम और पशूप क्रूरता निवारन अधिनियम की धाराओं में दर्ज है बता दें कि एक वीडियो किलिप में गौरब को कुत्ते के साथ कार के उपर खड़े होते देखा गया था जबकि गौरब कुत्ते को जाने देता है और हवा में तेरने लगता है और इमारत की दूसरी मंजिल तक पहुँच जाता है कुत्ता कुछ पलों के लिए हवा में तेरते दिखाई देता है इस दौरान यूट्यूबर और उसकी मा दौनों वीडियो का आनंद उठाते देखे गए थे हाइडरोजिन बैलून से बंदे कुत्ते का वीडियो सामने आने के बाद लोगों का गुस्सा फूट पड़ा उन्होंने गौरब के अमानवीय काम की सोचल मीडिया पर खूब आलोचना की बाद में वीडियो पुलिस के संग्यान में आने के बाद गौरब के खलाफ मामला दर्ज किया गया और उसको ग्रफतार कर लिया गया बताया जाता है कि गौरब के यूट्यूब चैनल पर 4.15 मिलियन सब्सक्राइबर है और उसने विरोध के बाद वीडियो को डिलीट कर दिया था बाद में उसने दूसरा वीडियो अपलोड किया और बताया कि उसने सुरक्षा के सभी एतियात बरते थे लेकिन सब्सक्राइबर की तरफ से उसे समर्थन नहीं मिल सका दोस्तो आपकी गौरब को लेकर क्या राय है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तो इससे पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया था अपने चैनल पर जिसमें हमने बताया था कि शादी के दिन आखिर दुलहन ने दुले को कई थपड क्यों जड़े आप वो वीडियो देखिए और बताइए कि आखिर उस वीडियो को लेकर भी आपकी क्या राय है ब्योरो रिपोर्ट टाइम 24 नियोड